मुम्रा ट्राफिक पुलिस इस्टेशन के सामने मुम्रा पुलिस की टीम वा यातायार ट्राफिक पुलिस की टीम ने लगाई थी आज नाकाबंदी इस नाकाबंदी में 116 वाहनों की तस्वीरे खीची गई और चलान कर दी गई यानि और लाइन फाइन मार दिया गया 116 वाहनों की मुम्रा कौसा में चलने वाले आटोरिक्सा, मोटरसाइकल वा अन वाहने सामिल हैं किसी के पास लाइसर्स नहीं है तो किसी के पास बैच और ड्रेस नहीं है तो कोई बीना हेलमेट और बीना मास्क के मोटरसाइकल चला रहा था कुल मिलाकर दो घंटे की ये नाकाबंदी लगी थी और 45,000 के आसपास और लाइन फाइन मारा गया यानी चलान की गई आप तस्वीरे देखें किस तरह की नाकाबंदी आज ठाने पुलिस कमिशनर के आदेश के बात मुम्रा पुलिस और यातायाद ट्राफिक पुलिस ने की थी मात्र दो घंटे में 45,000 की चलान की है सुनिये क्राइम पियाई शीवाले ने क्या कुछ जानकारी दी है आज हमारे जो अडिशनल सुपी है उन्होंने आदेश दिया था कि शोहर में जो भी प्राफिक कारवाई करनी है जो रिक्ष्या चालक है वो ज्यादा तर अपना उनिफर्म नहीं पहनते और इसमें से कुछ गलब कामी हो सकता इसलिए जो भी रिक्ष्या ड्राइवर्स हैं उन्होंने अपनी उनिफर्म पहननी चाहिए जो भी उनिफर्म नहीं पहनेंगे उनके ओपर आज कारवाई हो रही है दुसरी बाद जो भी ट्वीलोर्स वाले लाइसंस नहीं रखते हैं हिलमेट नहीं पहनते और ज्यादा त तो आप ने सुना क्राइम प्याइसी वाले ने क्या कुछ कहा है और इसी के साथ सामाज राजनीती से जुड़ी हुई खबरों को देखने के लिए देखते रहे प्रहार टाइम्स